दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ऑटोमेटिक सोलर लाइट बनाना सिखाने वाले हैं। वो भी आपका जैसे दिन भर चार्ज होगा और जैसे ही रात होगा वो आपका ऑटोमेटिक बल्ब जल जाएगा, बिना Ldr और बिना रिले के इस Circuit को हम बनाने वाले हैं। तो दोस्तों इस Circuit को बनाने के लिए ना ही आपको रिले की ज़रूरत है, ना ही Ldr की ज़रूरत है और ना ही कोई स्विच की ज़रूरत है। लेकिन आपका दिन भर चार्ज होगा और जैसे ही रात होगा आपका लाइट चकचका के एकदम जल जाएगा। दोस्तों इसे बनाने के लिए जैसा कि मैंने नाम लिया सोलर लाइट, तो बिना सोलर के तो बनेगा नहीं, तो आपको ले लेना है सोलर। आप कितने वोल्ट का बैटरी और लाइट यूज करना चाहते हैं उसके हिसाब से आपको सोलर पैनल ले लेना है। तो मेरे पास ये छः वोल्ट का सोलर पैनल है। तो देखिए इसमें दो पॉइंट होते हैं, एक होता है प्लस और एक होता है माइनस। तो अभी इसे बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक चीज़ क्या लेना है, वो है I N चार हज़ार सात डायोड। तो ये डायोड को मैंने ले लिया और इस डायोड को देखिए आपको कैसे लगाना है। इसमें होता है आपका एक एनोड और एक होता है कैथोड। तो जो इसमें सिल्वर पट्टी जिधर रहती है वो आपका होता है कैथोड और ये जिधर ब्लैक पट्टी होता है वो होता है एनोड। तो जो कैथोड है ये आपको इस पैनल के माइनस पे यहाँ पे ऐसे आपको लगा देना है। दोस्तों यहाँ डायोड को आपको देखिए सिल्वर पट्टी जो है वो आपको इस सोलर पैनल के माइनस वाले पॉइंट पे जोड़ देना है और यहाँ ब्लैक वाला पट्टी इधर रहेगा। अब आपको एक एलईडी लेना है, जो भी आपको एलईडी जलाना है। तो मेरे पास ये चार वोल्ट की एलईडी है तो मैं इसे जोड़ता हूँ। तो इसका जो प्लस है, देखिए यहाँ प्लस जो है इस पैनल के जो प्लस पॉइंट है यहाँ पे आपको इसे जोड़ देना है। दोस्तों यहाँ पे मैंने प्लस जोड़ दिया है। अब लेना है एक ट्रांजिस्टर। इस ट्रांजिस्टर का नंबर है BC547। इस ट्रांजिस्टर का नंबर है BC547। इसका जो इमीटर है, देखिए ऐसे आप जब पकड़ेंगे, देखिए इस तरह से आप जब पकड़ेंगे, लिखा हुआ आपके सामने है, तो जब ये वाला हो जाएगा आपका कलेक्टर और ये हो जाएगा इमीटर और ये हो जाएगा बेस। तो इसका जो इमीटर है उसे आपको जोड़ना है इस डायोड के एनोड पे। देखिए इस तरह से यहाँ पे जोड़ देना है। यहाँ पे मैंने ट्रांजिस्टर के इमीटर को इस डायोड को एनोड से जोड़ दिया है। अब आपका जो एलईडी है जिसको आपको जलाना है, इसका जो माइनस है इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पे यहाँ पे आपको जोड़ देना है। तो देखिए यहाँ पे कलेक्टर पे मैं इसे जोड़ दे रहा हूँ। अभी हमारा कलेक्टर पे जुड़ चुका है। अब आपको लेना है एक रेजिस्टेंस जो वन किलो ओम। अगर आप इससे जब ज़्यादा जलाएंगे, जो मतलब बैटरी आपका ज़्यादा होगा तो रेजिस्टेंस का वैल्यू भी आपको बढ़ाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मेरे पास जो है छः वोल्ट का पैनल है और ये मैं चार वोल्ट का एलईडी जला रहा हूँ। तो वन किलो ओम का रेजिस्टेंस हमको लगाना है कहाँ, इसके बेस से लेके और इस डायोड के यहाँ माइनस पॉइंट पे। अभी रेजिस्टेंस हमारा यहाँ जुड़ चुका है बेस से लेके और सोलर पैनल के माइनस पॉइंट पे आपको यहाँ पे जोड़ देना है। अब हम इसमें बैटरी कनेक्ट करेंगे। तो बैटरी कनेक्ट करने के लिए देखिए इसके भी दो प्लस माइनस होते हैं। तो यहाँ जो रेड वाला ये प्लस है और काला वाला माइनस है। तो जो प्लस वाला वायर है आपका, इसे सोलर पैनल के प्लस वाले या एलईडी के प्लस वाले कहीं भी आप इसे इस तरह से जोड़ सकते हैं। यहाँ पे मैंने प्लस पॉइंट सोल्ड कर दिया। अब यहाँ इसका जो माइनस है, माइनस को हमें सोल्ड करना है डायोड का जो एनोड है, यानी ट्रांजिस्टर का जो हम इमीटर और डायोड का एनोड दोनों एक साथ जो जोड़े हैं, उसी पॉइंट पे हमें इसके माइनस को यहाँ पे जोड़ देना है। तो दोस्तों यहाँ मैंने इस वायर को जोड़ दिया है और आप पूरा वायरिंग इस तरह से देख लीजिए। और जो बैटरी मैंने लिया है यहाँ 3.7 वोल्ट की बैटरी लिया है। तो यहाँ जोड़ते ही देखिए इसका लाइट चालू हो गया। इस थोड़ा धीमा इसलिए जल रहा है कि हमारा बैटरी थोड़ा सा लो है। अब हम इसकी टेस्टिंग चालू करते हैं। तो जैसा कि यहाँ देखिए, अब सोलर जब आपका जैसे रात होगा तो ये आपका लाइट जलता रहेगा, लेकिन हम जैसे ही इस पर रोशनी देंगे यानी ये चार्ज पोजीशन में होगा तो हमारा जो ये बल्ब है वो बुझ जाएगा। तो दोस्तों अभी हम देखिए इसको टेस्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ इस पर हल्की हल्की रोशनी पड़ रही है तो यहाँ पे ये धीमा जल रहा है, लेकिन अब जैसे यहाँ देखिए पूरा अंधेरा कर दे रहे हैं यानी रात हो गया, तो हमारा जो बल्ब है वो तेज़ी से जलने का। आप देख सकते हैं अब तो मैंने बल्ब को बुझा दिया है तो यहाँ पे जो इसका रोशनी है वो तेज़ हो चुका है। लेकिन अब जैसे ही दिन होगा और इस पर आपका सूरज की रोशनी पड़ेगी, आप देख सकते हैं यहाँ जो हमारा बिना टच किए और हमारा एलईडी ये बंद हो चुका है। अब जैसे हटाएंगे, जैसे रात होगा ये चालू हो जाएगा। आप इस सर्किट को बड़े पैमाने पर भी, मतलब बड़ा बना के भी आप आसानी से कोई सर्किट में फिट करके और लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं ये जैसे ही इस पर रोशनी पड़ रही है बुझ जा रहा है, और फिर यहाँ अगर इसको पूरा आप ढक दे रहे हैं तो पूरा अंधेरा, तो रोशनी इसकी बढ़ जा रही है। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि जो हमारा लाइट है ये बिना Ldr, बिना रिले और बिना ही किसी स्विच के हमारा जो लाइट है वो ऑन ऑफ हो रहा है। बैटरी थोड़ा सा वीक है इसलिए इसका रोशनी थोड़ा सा कम है, लेकिन बाकी जो हमारा सर्किट है वो प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।